तो कैसे हैं आप सब? स्वागत करता हूं मैं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो वेंचुरी मीटर के बाद जो हमको नेक्स्ट जो डिवाइस देखनी है वो है ORIFICE METER। तो सबसे पहले जैसे ये इसका शॉर्ट में डिस्कशन कर लेते हैं कि ORIFICE METER का यूज़ क्यों किया जाता है। ORIFICE METER का यूज़ जो किया जाता है वो डिस्चार्ज के लिए किया जाता है। कभी भी जो भी पाइप से फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसका डिस्चार्ज मेजरमेंट के लिए ORIFICE METER का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। दूसरा कि ये एक चीप डिवाइस होती है, बहुत चीप होती है वेंचुरी मीटर के कंपैरिजन में ये चीप डिवाइस होती है। और इसमें जो एनर्जी लॉसेज होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। अगर एडवांटेज और डिसएडवांटेज की अगर हम बात करें वेंचुरी मीटर और ORIFICE METER के बीच में, तो ORIFICE METER जो होता है एक चीप होता है, ये इसका एक एडवांटेज हुआ। और वेंचुरी मीटर में जो लॉसेज होते हैं वो बहुत लो होते हैं, बट इन वेंचुरी मीटर में आ, लेकिन ORIFICE METER में जो लॉसेज होते हैं, एनर्जी लॉसेज होते हैं, वो ज़्यादा होते हैं। इसीलिए इसकी जो सी डी की वैल्यू वो होती है लो होती है। जैसे कि हमने वेंचुरी मीटर में देखा था कि जो हमारी सी डी की वैल्यू थी, मतलब कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की जो हमारी वैल्यू थी, जिसको हम कहते थे सी डी, वो होती थी अराउंड पॉइंट नाइन फाइव से लेके पॉइंट नाइन नाइन तक, ठीक है। तो सी डी की वैल्यू पॉइंट नाइन फाइव से पॉइंट नाइन नाइन होती थी वेंचुरी मीटर के केस में। लेकिन अगर हम ओरिफिस की बात करें तो इसकी जो ये कोफिशिएंट ऑफ सी डी की जो वैल्यू होती है, कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की, वो लो होती है, ठीक है। तो ये इसका एक और डिसएडवांटेज हो गया। तो एक एडवांटेज और दो डिसएडवांटेज मैंने बताया। अगर मैं आपको ORIFICE METER के ओवरव्यू के बारे में बताऊं तो देखिए ये एक पाइप है, ठीक है, कोई भी एक पाइप है। यहाँ इस पाइप के साथ एक यहाँ पे देखिए एक पीजोमीटर अटैच है, और यहाँ पे ये जो है ये इसी को कहते हैं ओरिफिस। यहाँ पे ये जो है ओरिफिस, और ओरिफिस कर क्या रहा है देखिए, ओरिफिस इस पाइप के क्रॉस सेक्शन को इस पॉइंट पे, जैसे यहाँ पे फ्लूइड नॉर्मल, नॉर्मली यहाँ पे फ्लूइड जो है फ्लो कर रहा था, देख सकते हैं नंबर वन वन पे, और यहाँ पे नंबर टू पे आते आते देखिए यहाँ पे अब ये जो सेक्शन है इसका थोड़ा रिड्यूस हो गया, मतलब यहाँ पे जो इसकी ये वाली पोर्शन है यहाँ पे कम हो गया। मतलब अब फ्लूइड जिस स्पीड से आ रहा था, फ्लूइड के पार्टिकल्स इस पे टकराएंगे और अपना रास्ता बनाएंगे, इस तरीके से यहाँ से फ्लो करेंगे। अब यहाँ पे कुछ ही कुछ फ्लूइड जो है इस तरीके से यहाँ पे जंप क्रिएट होगा, ठीक है, एक तरीके का वीना कॉन्ट्रैक्टा इसको हम बोलते हैं। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट हो जा रहा है स्पेस, और यहाँ पे कुछ यहाँ पे जंप सा क्रिएट होगा, फ्लूइड पार्टिकल्स इस तरीके से जंप करेंगे। जैसे आप इस पोर्शन पे नज़र डालिए, इस पोर्शन पे और इस पोर्शन पे, यहाँ पे देखिए एक जंप जैसा क्रिएट हो रहा है कि फ्लूइड ऐसे ऐसे आ रहा है, फिर ऐसे करके ऐसे जा रहा है, ठीक है, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो ये समझ लीजिए इसका पॉइंट नंबर वन ये है और इसका पॉइंट नंबर टू ये है वीना कॉन्ट्रैक्टा।
ठीक है, बेसिकली ये है एक ORIFICE का। अब पीजोमीटर में क्या हो रहा है, पीजोमीटर में हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कि एक यहाँ मोनोमेट्रिक फ्लूइड मौजूद है, ठीक है, यहाँ पे मरकरी हम मोनोमेट्रिक फ्लूइड ले रहे हैं, मौजूद है। मोनोमेट्रिक फ्लूइड में यहाँ पे यहाँ जब पास हो रहा है तो उसके अंदर जो राइज देखने को मिलता है वो एक्स देखने को मिलता है, ठीक है। ये इसकी बेसिक क्लैरिफिकेशन हो गई कि ORIFICE METER की डिवाइस कैसी दिखती है, क्या होता है। तो मैंने बोला था कि जैसे सी डी की जो वैल्यू होती है ORIFICE में वो कम होती है, तो यहाँ पे सी डी की वैल्यू होती है point six one two point six five, और वेंचुरी मीटर में कितनी थी, point nine five to point nine nine, ठीक है। तो यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे सी डी की वैल्यू कैसे कम है, ठीक है। और अगर वीना कॉन्ट्रैक्टा के एरिया की अगर हम बात करें तो ये जो पोर्शन ए टू है, यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन इनटू इस सेक्शन टू की एरिया, जो भी ये पॉइंट टू है उसका जो भी एरिया है उसको कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये जो वीना कॉन्ट्रैक्टा बन रहा है इस जंप की वजह से इस तरीके का, जैसे कि ये है, तो ये वाला जो पोर्शन है वीना कॉन्ट्रैक्टा जो हमारा बन रहा है, अगर इस पोर्शन की हमको एरिया चाहिए तो इस पोर्शन की एरिया के लिए हमने ये फार्मूला डिज़ाइन किया, ठीक है, that A C is equal to C C into A two, ठीक है। तो ORIFICE के बारे में आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है। क्या क्या याद रखनी है कि क्यों होता है डिस्चार्ज मेजरमेंट के लिए, एनर्जी लॉसेज इसमें ज़्यादा होते हैं, कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की वैल्यू लो होती है, लो होती है कितनी होती है, point six one two point six five, और यहाँ पे जो वीना कॉन्ट्रैक्टा की एरिया होती है वो A C is equal to C C into A two होती है, ठीक है। तो ये बेसिक बात हो गई ORIFICE METER के बारे में, ठीक है। अब बात अगर हम कर लें ORIFICE METER के बाद अगर हम बात करें तो ORIFICE METER के बाद जो हमारा है वो है pitot tube, ठीक है। अब pitot tube में pitot tube basically local velocity को मेज़र करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। वेंचुरी मीटर ORIFICE के बाद और ये pitot tube है लोकल वेलोसिटी को मेज़र करने के लिए इस्तेमाल होता है। ORIFICE किसके लिए, डिस्चार्ज के लिए, और pitot tube क्या है, लोकल वेलोसिटी को मेज़र करने के लिए। अब आप बेसिकली समझना चाहें कि pitot tube क्या होती है तो देखिए ये होती है pitot tube, इस तरीके का यहाँ पे नोज़ल जैसा, यहाँ पे जैसा आप कुछ देख पा रहे हैं फ्लूइड पाइप में, आ, पाइप में जो इसमें फ्लूइड फ्लो कर रहा है, यहाँ पे एक नोज़ल जैसा है, इसी को कहते हैं pitot tube. ये क्या होता है कि जब भी फ्लूइड की जो डायरेक्शन है फ्लो की वो इस तरीके से आती है, ठीक है, जैसे कि आप डायग्राम में देखिए इस तरीके से फ्लूइड की डायरेक्शन जो आती है ये, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से, तो यहाँ पे ये सेक्शन टू पे जब जहाँ पे ये pitot tube है इसके नोज़ल पे टकराती है, ठीक है, इसके नोज़ल पे टकराती है, कुछ फ्लूइड जो है उसमें इंटर कर जाता होगा और इस तरीके से ये यहाँ पे कुछ कॉन्ट्रैक्शन कुछ ऑब्स्ट्रक्शन सा उसको फील होता है, तो इसकी हेल्प से हम जो है लोकल वेलोसिटी ऑफ फ्लो को मेज़र कर पाते हैं, ठीक है। तो सेक्शन वन वन हमारा वो सेक्शन है जहाँ पे बिफोर स्ट्राइकिंग सेक्शन है, ठीक है। सेक्शन वन वन जो है हमारा बिफोर स्ट्राइकिंग सेक्शन है। Section two two stagnation point है। स्टैग्नेशन पॉइंट वो जैसे पॉइंट नंबर टू जहाँ पे जो pitot tube का नोज़ल है वो स्टैग्नेशन पॉइंट है जहाँ पे वेलोसिटी ज़ीरो हो रही है, मतलब फ्लूइड उस पर आ रहा है, इस पोर्शन पे फ्लूइड आके टकरा रहा है और उसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो जा रही है, तो वो स्टैग्नेशन पॉइंट है। यहाँ पे अगर इसका हेड निकालें तो जैसा कि हम बर्नौली इक्वेशन में हमने देखा था कि प्रेशर जो हेड फॉर्म होता है बर्नौली इक्वेशन क्या क्या होता है, उसी से जो हमारा ये एच जो है, यहाँ पे हम डिफरेंस निकालना है pitot tube में, एच जो है हमारा, उसी से ये एक्सप्रेशन निकल के आता है कि P two by rho g plus J two Z two और minus P one by rho g plus Z one. तो जेड वन जेड टू क्या है, यहाँ पे समझ लीजिए डेटम है अगर, तो डेटम से इस ट्यूब की height Z one, Z point number two की हाइट, पॉइंट नंबर टू की Z two, point number one की जेड वन, ठीक है, जैसा कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं। तो ये इस तरीके से एच निकाल लेंगे। और एक जो फार्मूला होता है pitot tube में लोकल वेलोसिटी का, वो होता है V one is V one actual is equal to C V into under root two G H, जहाँ आपको जी पता है, एच आप यहाँ ऊपर से इससे निकाल लेंगे, और सी वी जो है वो कॉफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी की वैल्यू होती है, जिसकी वैल्यू होती है पॉइंट नाइन सेवन से पॉइंट नाइन नाइन। तो आप पॉइंट नाइन सेवन से पॉइंट नाइन नाइन किसी के बीच में भी ले सकते हैं। अगर क्वेश्चन में गिवन है तो वो जो दिया है वो लीजिए, नहीं गिवन है तो पॉइंट नाइन सेवन से पॉइंट नाइन नाइन के बीच में कुछ भी ले लीजिए, और इससे आपको एक्चुअल वेलोसिटी ऑफ फ्लो पता लग जाएगा। तो तो pitot tube जो है एक्चुअल वेलोसिटी ऑफ फ्लो को मेज़र करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं तक थी। तो और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और जुड़े रहिए मेरे साथ इस चैनल पे। Thank you so much.